आप सभी स्वागत बात करेंगे यहाँ पर एक शानदार और दिग्गज Multibagger Stock के बारे में दोस्तों, जिसने चौबीस हज़ार परसेंट के ऊपर के रिटर्न इन्वेस्टर को कमा दिए। मात्र आपको बताना चाहूँगा सात से आठ सालों में दोस्तों इतना दिग्गज और मल्टीबैगर साबित स्टॉक हुआ है, तो आगे भी बढ़िया परफॉर्म करेगा क्या, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और इस स्टॉक में फ्रेश एंट्री लेनी चाहिए क्या, उसके बारे में आपको डिटेल एनालिसिस करके बता दूंगा दोस्तों। यहाँ पर हम बात करें श्री जगदम्बा पॉलीमर के बारे में, जो कंपनी लगातार इंप्रूवमेंट कर रही है अपने परफॉर्मेंस में भी, और इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट भी आकर जा चुके हैं दोस्तों। देख लेते कंपेयर कर कर कि कंपनी का परफॉर्मेंस कैसा रहा और कंपनी कितना दिग्गज आगे परफॉर्म कर सकती है, उसके बारे में डिटेल बता दूंगा। तो अंडरस्टैंडिंग स्टेप बाय स्टेप करना, एक एक पॉइंट को यहाँ पर आप समझ लेना, तब आपको पूरी तरीके से पता चल जाएगा इस कंपनी में बेनिफिट कितने हैं और ये कंपनी कहाँ तक परफॉर्म कर सकती है। तो दोस्तों फर्स्ट टाइम यहाँ पर विजिट किया तो लाइक सब्सक्राइब भी कर लेना, ऐसे इंटरेस्टिंग और ज़बरदस्त वीडियो आपको यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट में देखने को मिल जाएंगे। पहले बात करेंगे दोस्तों स्टॉक के रिटर्न के बारे में। अब देखिए रिटर्न हमें क्या शो करते हैं कि कंपनी कितने दिनों से परफॉर्म कर रही है और कंपनी का रिटर्न का जो यहाँ पर परसेंटेज वो कैसा है वो हमें समझ में आ जाता है। दोस्तों यहाँ पर आप देखिए, कम से कम मैं आपको बता रहा हूँ एक दिन से लेकर दस साल तक का परफॉर्मेंस दिखा रहा हूँ स्टॉक का, तो आप यहाँ पर बिल्कुल अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जगदम्बा पॉलीमर में दस साल में देखिए कितना ज़बरदस्त तरीके से रिटर्न मिला है। और यहाँ पर आपको बताना भी चाहूँगा दोस्तों, इस कंपनी को पूरी तरीके से इसके लॉन्ग टर्म की जर्नी देखेंगे तो कंपनी इतने कम वक्त में इतना शानदार परफॉर्म कर चुकी है, आपको यहाँ पर पता भी चल जाएगा। अभी डिटेल अंडरस्टैंडिंग करना, ये थोड़ा यहाँ पर चार्ट पैटर्न में भी मैं आपको बता दूंगा कैसे परफॉर्म करेगा आगे जाकर। यहाँ पर आप देखिए एक साल के रिटर्न की बात करें तीन सौ पंद्रह परसेंट का रिटर्न, पाँच साल में देखिए सोलह सौ तेरह परसेंट का रिटर्न, गजब का रिटर्न है दोस्तों। और लगातार ऐसा नहीं कि कंपनी ने अभी परफॉर्मेंस किया है, आप यहाँ पर देखिए एक साल से लेकर पाँच सालों की या दस सालों की जितनी भी बात करें उतना कम है दोस्तों इस कंपनी में, क्योंकि कंपनी लगातार इंप्रूवमेंट कर रही है। अब यहाँ पर सभी डिटेल देखिए, मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा भी कंपनी की लिस्टिंग कब हुई थी, कितने प्राइस पर लिस्ट हुआ था, सब कुछ देखेंगे दोस्तों। यहाँ पर खाली आपकी अंडरस्टैंडिंग रहनी चाहिए। अब यहाँ पर इसके फाइनेंशियल ट्रेड की बात करें, रेवेन्यू देख लेना दोस्तों कितना गजब का बड़ा है इस कंपनी का पूरी तरीके से। यहाँ पर हम दो हज़ार अठारह से लेकर जगदम्बा पॉलीकेयर की बात करें दो हज़ार इक्कीस तक, तो आप देखिए कितना एक सौ उन्यासी करोड़ का जो रेवेन्यू था बढ़कर दो सौ छियालीस यहाँ पर करोड़ में हो चुका है। और यहाँ पर प्रॉफिट की बात करें, यहाँ पर सोलह करोड़ था राउंड फिगर में, बढ़कर चालीस करोड़ हो चुका है। बोले तो कंपनी कितनी तेज तेज तरीके से प्रॉफिट में और ज़बरदस्त तरीके से अपने में इंप्रूवमेंट ला रही है, हमें शो होते हुए देखने मिल रहा है। बोले तो कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा क्वालिटी का सुधर रहा है दोस्तों, और कंपनी वो हमें पूरी तरीके से प्रूफ के साथ दिखा भी रही है। अब यहाँ पर इसके बिजनेस की बात करें तो आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर पॉलीमेर दोस्तों, पॉलीमेर इस वर्ड में इसका बिजनेस है पूरी तरीके से। आप क्या करना, गूगल पर इंटरेस्टेड हो इसके बिजनेस के बारे में समझने में, पॉलीमेर ये वर्ड खाली सर्च करना, आपको जो भी प्रोडक्ट देखने को मिलेंगे ना वो ये कंपनी बनाती है। इतने ईजी लैंग्वेज में आप समझ सकते हैं। अब यहाँ पर हम बात करें इसके क्वालिटी के मामले में तो आपको कहूँगा फाइनेंशियल बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से ये कंपनी अच्छी है। फाइनेंशियल कैसे दोस्तों, आपको कहूँगा फंडामेंटल की बात हो या यहाँ पर हम कंपनी के जो कर्जा होता है उसकी बात करें या कंपनी के अदर एडवांटेज की बात करें, सभी में कंपनी फाइव स्टार वाला परफॉर्मेंस रखती है दोस्तों। यहाँ पर जगदम्बा पॉलीकेयर यहाँ पर हम बात करें इसके जैसे एनुअली जो रिजल्ट है दोस्तों, एक साल का कंपैरिजन करके दिखाऊंगा। 2020 मार्च महीने में देखिए पूरी तरीके से कंपनी का परफॉर्मेंस कैसा था दोस्तों। तो यहाँ पर कंपनी के सेल्स देख लेना, मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। कंपनी के सेल्स बहुत ही आउटस्टैंडिंग तरीके से बढ़ी है, पूरी तरीके से 21 परसेंट से सेल्स और नेट प्रॉफिट देखेंगे 49 परसेंट से बढ़ा है दोस्तों। ईयर बेसिस पे बात करें तो यहाँ पर जगदम्बा पॉलीकेयर के यहाँ पर रिजल्ट हमें अच्छे तरीके से देखने को मिले हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, कंपनी के रिजल्ट में भी दम है और कंपनी के थोड़े फंडामेंटल भी देख चुके हैं हम, उसमें भी हमें दम नजर आता है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे मार्केट कैप के बारे में दोस्तों। एक कंपनी स्मॉल कैप की है, ये आपके पूरी तरीके से दिमाग में याद रहना चाहिए। क्या होता है देखिए, मिस्टेक नहीं होनी चाहिए कि हमारे में समझने के लिए कि क्या होता है। हम यहाँ पर समझ ले कि खाली ये कंपनी अच्छे दाम पर मिल रहा है, लगातार तेजी दिखा रहा है तो इसमें इन्वेस्ट कर लेते हैं। बट ये सही बात नहीं दोस्तों, क्योंकि देखिए स्मॉल कैप का जितना तेजी से स्टॉक भागता है उतने तेजी से प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिलती है। उसके पीछे का रीज़न दोस्तों, आप बोलेंगे सर स्मॉल कैप का ऐसा क्या परफॉर्मेंस रहता है और लार्ज कैप का क्या, तो मैं आपको बताना चाहूँगा नंबर ऑफ शेयर का डिफरेंट रहता है सबसे ज़्यादा, ये आपको देखने को मिलेगा। अब देख लीजिए इसके नंबर ऑफ शेयर कितने, एक करोड़ के भी नंबर ऑफ शेयर नहीं दोस्तों, इसके पास 88 लैक्स यहाँ पर शेयर है इसलिए। और यहाँ पर वैल्यूएशन की बात करें तो बहुत ही अच्छा वैल्यूएशन है। अब मैं आपको ऐसा नहीं कि डरा रहा हूँ कि बता रहा हूँ कि कंपनी में रिस्क है बोलकर, रिस्क ज़्यादा नहीं दोस्तों, कंपनी की क्वालिटी और कंपनी का बिजनेस मॉडल समझ में आ जाए ना, आपको यहाँ पर छोटे स्टॉक में भी रिस्क देखने को मिलेगा। अब इसमें छोटे कंपनी है तो क्या हुआ, इसमें एडवांटेज बहुत ज़्यादा होते हैं, क्योंकि दोस्तों छोटी कंपनी यहाँ पर आगे जाकर बड़ी बन जाती है, इस बात को याद रखिए। और जो बड़ी होती है वो बड़ी ऑलरेडी बड़ी रहती है तो उसमें कोई इंप्रूवमेंट ज़्यादा नहीं होते हैं। जैसे आप लार्ज कैप कंपनी में देखना, वो ज़्यादा कुछ इंप्रूवमेंट नहीं देते, उनमें 25, 30, 40, 50 ऐसा ही परसेंट में रिटर्न, 100 परसेंट इतना रिटर्न देखने को मिलेगा एक एक साल में। बट स्मॉल कैप के स्टॉक देते ज़बरदस्त रिटर्न दोस्तों, और उनमें क्वालिटी भी उतनी ज़बरदस्त होनी चाहिए। अब इस पर कर्जा देखिए 33 करोड़ का कर्जा, कैश फ्लो देखेंगे 13 करोड़ का अवेलेबल, प्रमोटर की होल्डिंग देखेंगे दोस्तों तो इसमें देखिए 73 परसेंट का प्रमोटर का स्टेक, अर्निंग पर शेयर की बात करें 46 का यहाँ पर देखने को मिल जाए। और इसके यहाँ पर हम सेल्स की बात करें वो 10 से दोस्तों बढ़ रही है परसेंटेज, प्रॉफिट देखेंगे 13 से, आरओसी देखेंगे 34 से, और यहाँ पर आरओसी की बात करें तो उसमें भी हमें 38 से परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। यहाँ पर बढ़िया बात है दोस्तों कि कंपनी के सभी जैसे हमने फाइनेंशियल और साथ साथ रिटर्न की बात कर ली है, अब यहाँ पर बिजनेस को भी डिस्कस कर चुके हैं। अभी नेक्स्ट लेवल पर बात कर लेते हैं कंपनी के रिटर्न के बारे में। पाँच सालों में रिटर्न की बात करें तो आप देख लेना सात सौ रुपये पर शेयर पर बेनिफिट दिया है। कंपनी बहुत ही छोटी थी दोस्तों, और आपको कहूँगा इतने छोटे प्राइस से स्टॉक ने इतनी बड़ी जर्नी स्टार्ट की है क्योंकि क्वालिटी बिजनेस, बस खाली एक ही बात दोस्तों, क्वालिटी बिजनेस और इनके प्रोडक्ट की ज़रूरत दोस्तों। बहुत से यहाँ पर इनके जो पॉलीमर के प्रोडक्ट है अलग अलग एरिया में अलग अलग बिजनेस में आपको कहूँगा इनका ज़बरदस्त तरीके से यूज़ अच्छा है। और यहाँ पर लॉन्ग टर्म की बात करें दोस्तों, ये कंपनी तीन रुपये से कितना, तीन रुपये से स्टॉक लिस्ट हुआ तब से देख लेना है कंपनी 2012 में। देखिए दोस्तों 2012 से 2021 का टाइम पीरियड यहाँ पर आप काउंट कर लेना कितनी ईयर्स होते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। आठ से नौ साल की बात है और इतना कंपनी दिग्गज परफॉर्मेंस करके दिखा दिया। और जैसे यहाँ पर हम बात करें दोस्तों आज के परफॉर्मेंस की भी, तो चार परसेंट का रिटर्न आज भी स्टॉक ने कमा दिया, seven hundred forty five rupees पर ट्रेड कर रहा है। ये आज का इसका सबसे हाई भी दोस्तों, यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा लगभग साढ़े सात सौ रुपये के करीब का इसका हाई भी टच कर लिया है। और यहाँ पर हम जैसे इसके एक साल के परफॉर्मेंस की बात करें, तीन सौ छत्तीस परसेंट का रिटर्न हमें इसमें मिल रहा है। और क्वालिटी की बात है कि कंपनी के यहाँ पर जो बिजनेस है वो गुड क्वालिटी वाला है, कंपनी अच्छी तरीके से मैनेजमेंट की बात हो, कैपिटल स्ट्रक्चर की बात हो, इसमें अच्छा वेटेज देती है। सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों इसके यहाँ पर जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट बात बतानी चाहिए थी, ये यहाँ पर इसका कैश फ्लो, कैश फ्लो में देखिए यहाँ पर 2016 से लेकर 2017 तक अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला। थोड़ा यहाँ पर 2018 में देखेंगे डाउन ट्रेंड दोस्तों, बाद में 2019 में बढ़िया। और यहाँ पर हम जैसे 2020 की बात करें तो यहाँ पर थोड़ा डाउन, यहाँ पर देखिए कमाई कंपनी की कम होते हुए देखने को मिली है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इसको आप समझिए, कंपनी के पास जो कैश फ्लो है वो थोड़ा यहाँ पर इंप्रूवमेंट में नहीं है दोस्तों। अभी फिलहाल का भी डाटा जैसे लेटेस्ट अपडेट हो जाए तब यहाँ पर हम देख लेते हैं। अब यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा इसमें म्यूचुअल फंड का स्टेक है या नहीं है, उसकी भी डिटेल यहाँ पर हम देख लेते हैं। कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा इसमें दिग्गज इन्वेस्टर बोले तो यहाँ पर हमें खाली म्यूचुअल फंड देखने को मिलेंगे 4.67% का स्टेक, और कोई भी इन्वेस्टर ने दोस्तों किसी प्रकार का यहाँ पर स्टेक में कम ज़्यादा कुछ किया नहीं है। इसमें रिटेल इन्वेस्टर देखेंगे जैसे नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, यहाँ पर कोई बड़ा इन्वेस्टर भी होगा तो उसमें यहाँ पर 22.71% का स्टेक देखने को मिलेगा। तो I hope मुझे लगता है यहाँ पर आप श्री जगदम्बा पॉलीकेयर के बारे में समझ चुके होंगे डिटेल और अंडरस्टैंडिंग भी हो चुके होंगे किस तरीके से आपको परफॉर्मेंस रखना चाहिए। आप पूरी तरीके से डिटेल देखकर डिसीजन ले सकते हैं। आपको यहाँ पर वीडियो पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.